परम संत कृपाल सिंह जी महाराज फरमाते हैं कि जीवन में कैसा भी दुख और कष्ट आए, पर आप भक्ति मत छोड़िए। क्या कष्ट आता है तो आप भोजन करना छोड़ देते हैं? क्या बीमारी आती है तो आप सांस लेना छोड़ देते हैं? नहीं ना। फिर जरा सी तकलीफ़ आने पर आप भक्ति करना क्यों छोड़ देते हो? कभी भी दो चीज़ मत छोड़िए, भजन और भोजन। भोजन छोड़ दोगे तो जिंदा नहीं रहोगे, भजन छोड़ दोगे तो कहीं के नहीं रहोगे। सही मायने में भजन ही भोजन है। जैसे पपीहा स्वाति बूंद के वास्ते वन वन फिरता है और किसी बूंद को कबूल नहीं करता है, क्योंकि और बूंद उसकी प्यास नहीं बुझाती है, तो मालिक भी उसकी सच्ची तड़प को देखकर स्वाति बूंद बरसाता है और उसकी प्यास को बुझाता है। इसी तरह जिनकी सतगुरु और नाम की खोज सच्ची है और उन्हीं की तलाश में रहते हैं, उनको सतगुरु और नाम प्राप्त होंगे। हर एक का काम नहीं है जो इस रास्ते पर कदम रखे। सतगुरु तेरा ही आसरा, सतगुरु तेरा ही आसरा।